दोस्तों, आपने कई तरह की मूर्तियाँ देखी होंगी। इनमें से कुछ मूर्तियों में घोड़े के ऊपर राजा बैठा हुआ होता है और घोड़े के पैर हवा में होते हैं। तो दोस्तों, आपने कभी यह बात नोटिस करी है कि घोड़े के पैर हवा में क्यों उठे होते हैं? घोड़े के पैर हवा में उठाने का भी एक रीज़न है। घोड़े के पैर हवा में होने के तरीके से यह पता लगाया जा सकता है कि राजा की मौत पहले हुई है या घोड़े की, या दोनों की साथ में हुई है। तो दोस्तों, आज मैं बताऊंगा आपको कि इन मूर्तियों का क्या मतलब है। अगर मूर्ति में घोड़े का लेफ्ट पैर ऊपर उठा हो तो यह माना जाता है कि जंग में घोड़ा राजा से पहले शहीद हुआ है, जैसे कि महाराणा प्रताप की मूर्ति में चेतक का लेफ्ट पैर हवा में उठा होता है। अगर मूर्ति में घोड़े का राइट पैर ऊपर उठा हो तो यह माना जाता है कि जंग में राजा घोड़े से पहले शहीद हुआ है। अगर मूर्ति में घोड़े के दोनों पैर ऊपर उठे हों तो यह माना जाता है कि युद्ध के दौरान दोनों की साथ में मौत हुई है, जैसा कि रानी लक्ष्मीबाई की मूर्ति में दिखता है। दोस्तों, आप सभी chips तो खाते ही होंगे। chips ने अपने तरह तरह के फ्लेवरों की वजह से लोगों के बीच अपनी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी बढ़ा ली है। लेकिन क्या आपने यह बात नोटिस करी है कि chips जिस Packet में आते हैं उसमें इतनी सारी हवा क्यों भरी होती है? अगर आपको नहीं पता तो आज मैं आपको बताऊंगा कि chips के पैकेट्स में हवा क्यों भरी होती है। दरअसल ऐसा करने के पीछे काफ़ी सारे कारण हैं, जिसमें से एक कारण इनको टूटने से बचाने के लिए भी है कि कंपनी से बनने के बाद हमारे पास आने तक इसको काफ़ी ज़्यादा टाइम से गुजरना पड़ता है, तो यह chips Packet के अंदर ही आपस में टकरा टकरा कर टूट जाएंगे और हमें उन्हें खाने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। वैसे इस चीज़ का सॉल्यूशन एक कंपनी प्रिंगल्स ने निकाला था। उन्होंने chips के Packet की जगह एक कैन का इस्तेमाल करना ज़्यादा बेहतर समझा, लेकिन कैन इस्तेमाल करने की वजह से उनके chips ज़्यादा महंगे हो गए। वैसे दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है कि chips के Packet के अंदर कौन सी गैस भरी जाती है? अगर आप सोच रहे हैं कि इसके अंदर ऑक्सीजन गैस भरी जाती है तो आप बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि ऑक्सीजन गैस काफ़ी ज़्यादा रिएक्टिव होती है और वह chips के Packet के अंदर भरी जाएगी तो chips ख़राब हो जाएंगे और उसमें बैक्टीरिया लगने के भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहेंगे और हम ऐसे chips खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे। इसीलिए chips के पैकेट्स के अंदर नाइट्रोजन गैस भरी जाती है। यह इन्हें सीलने और बैक्टीरिया लगने से बचाती है और यह chips को पहले से ज़्यादा क्रंची भी बनाती है। वैसे हवा भरने की वजह से chips निर्माता कंपनियों को भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है, क्योंकि उनके chips के Packet हवा की वजह से थोड़े से बड़े दिखाई देते हैं और वह कस्टमर्स को यह सुनिश्चित कर पाते हैं कि आप जो chips खरीद रहे हैं वो एकदम एयर टाइट है, इसके अंदर कोई भी बाहर से हवा नहीं जा सकती। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा कि chips के Packet के अंदर हवा क्यों भरी होती है। तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी नॉलेज वाली बातें लाता रहता हूँ। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
दोस्तों, आपने मरीजों की जान बचाने वाली एंबुलेंस तो देखी होगी और आपने यह बात तो ज़रूर नोटिस करी होगी कि एंबुलेंस के फ्रंट में एंबुलेंस शब्द उल्टा क्यों लिखा होता है। दोस्तों, मरीजों की जान बचाने के लिए एंबुलेंस को काफ़ी ज़्यादा तेज़ स्पीड में चलना पड़ता है, क्योंकि उन्हें जल्दी से जल्दी उन्हें हॉस्पिटल ले जाना होता है। और आगे चलने वाली गाड़ियाँ अगर उन्हें रास्ता नहीं देगी तो पेशेंट के लिए काफ़ी खतरनाक साबित हो सकता है। इसलिए एंबुलेंस के सामने एंबुलेंस शब्द उल्टा लिखा जाता है, ताकि आपको वह शब्द सीधा दिखाई दे और आप जल्दी से एंबुलेंस को रास्ता दे पाएँ। दोस्तों, आप सभी के घर में रखा हुआ LPG gas cylinder red colour का ही क्यों होता है? हम उसे किसी और कलर का क्यों नहीं कर सकते? आपको बताऊंगा कि ऐसा क्यों होता है। देखिए, लाल कलर को खतरे का कलर माना जाता है और हमारे गैस सिलेंडर्स में भरी जाने वाली एलपीजी गैस काफ़ी ज़्यादा ज्वलनशील गैस होती है। इसीलिए गैस पाइप को काफ़ी लंबा होना चाहिए ताकि ताकि वह आपकी गैस से एक ठीक ठाक दूरी पर रखा हो। जब आग लगे तो सिलेंडर के फटने का खतरा काफ़ी कम हो जाए और बड़ी दुर्घटना होने से बच सके। इससे हमें यह अनुमान लगता है कि जो गैस सिलेंडर होता है वो काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक होता है और रेड कलर तो ख़तरे की निशानी होती है, इसीलिए बस गैस सिलेंडर को रेड कलर से पेंट कर दिया जाता है और इसके अलावा इसके पीछे का कोई कारण नहीं है।